वाइगुर जी का खाल्चा वाइगुर जी की फते सिख चिंतन ते विचार कर देयां अज ये देख देयां के वातावर्न संबंदी गुरुबानी विच बहुत ही उसारू विचारा नू परगड़ किता गया बहुत सारे लोग आज दे युग विची महसूस कर देने के अनुआर्मेंट दे संबंद विचे बहुत वड़ी समस्या बढ़ी हुई है उस दा एक्विलीब्रिम खराब हो चुका है आज जो दो गड़ी ली हो लाच चुकी है अजिये सोचन ते मिजबूर होए है एक वड़ा स्वाल बन गया है के मनुख ने एस इंबैलेंस एस असंतुलन दे विचे जो तर्ती हवा पाणी ते हूर सारियां सूर्जी शक्ती इना सारियां शक्तियां दे विचे जो ताल मेल है ओ कटन करके गलोबल वार्मिंग वर्गियां स्थितियां शुरू हो चुकियां मनुख ने अपनी मन मत नाड़ संसार पर दे विचे किसे न किसे तरीक के दे नाड़ वातावर नुगंद्रा कर लई प्लीट कर लई बहुत कोजे यतन कीते ने गुरूस नानिक साहिब ने बहुत समय पहला आजतों पांच सौ साल तों भी वाद पहला इस संबंदी चेतना पैदा करनी कोशिश किती सी उनानु नजर आउदा होएगा के आउणवाले समय विच एस तरा नियास मश्यामा पैदा हो सागनी है ते उनाने तर्ती पाउण पाणी देन रात रुत्ताने तब्दील हूणदा जो सिल्सला है उसनु मनुख्य मन दी संतुष्टी नाळ भी जोड़या उदे नाळ नाळ मनुख्य लोड़ां दे पक्तों भी एसनु पर्गड करन्दी कोशिश किती अशी साइस दे आदा आरुत्ते बहुत समा बाद इस तरां दी समस्या बारे जाए इस तरहन दी महत्ता बारे इस तरहन दी सार्चुकता बारे बड़ी देर बाद सुचेत होए तो जदो गुरु नानिक साहिब ने बारा मारा राग तुखारी रचया उस विले वखवख मी नया दे संबंद विच जदो जिक्र कर देने उना दिया रुटना दा मनुख दे मन आर संबंद जोड़ के विख़देने एक अल कोई निरी सिंभालक नहीं असलवेट एस आदा आरुते कहा जा सकता है के मनुखी मन दा मनुखी सेथ दा मनुखी रणी बेनी दा मनुख दे जीवन जिवन दा संबंद जो है ओ कुल कुदूरती शक्तियां देनाड कुल वाता वर्न देनाड कुल अन्वार्नमेंट देनाड जुड़े हुए है गुरु नानिक साहिब सानु सुचेत कर देने के जो पाउन है ओ पाणी है तर्ती है ये सारियां शक्तियां मनुखली तुरेदा कम कर दियाने जदू एक केंदेने पवन गुरू पाणी पिता माता तर्तमहत देव सरात दोए दाई दाया खेले सगल जगत ता निस्चत तवर्ते सानु ए प्रताख हुन दे के उन्ना दे सामने आउनवाडे समेविच जे येसी ना चेतन रहे ता ये बैलंस टुट सकता इस तरह दी महत्ता इस तरह दी जो इंपार्टेंस है वक वक वतावर्नी शक्तियां दी ओ जे विगड जावे ता मनुखली कातक हो सकता आज जैसी वेख देयां के सारी संसार दे उत्ते हवा भी गंदली हो चुकी है पाणी भी पलीत हो चुकी है इत्थों तक के दुनिया पर दे बहुत समती देश्यां दे विच पीन वाले पाणी दी काट पैदा हो गी है बहुतला तो बिना पाणी पीना खतरनाक समझा जान लग पया है तरती हिटला पाणी जो किसे समय बड़ा साफ सुथरा समझा जान दा सी जेनू कुदरती ता उरते तरती जियां तयां दे विच उं गुदरते हो यां पवित्तर रूप मिलदा सी ओ आज कल ओ पलीत हो चुके है खास तरते पारत दे विच और पारत विचों भी पंजाब दे विच ये देख्या जा सकता है के में द्रियामा नदियां ते वाग दे पाणियां दे विच घलीज पाणी पाके उना दा नास मारा जा चुके है मनुक ने बहुत सारे सादना दे नाड हवानों भी घंदयां कीता है और दुनिया पर जो कई देशां दे विच चित्थों तक है के आकसीजन दी जो मिकदार चाही दी है ओ प्रापत नहीं हो रही गुरु साब ने सानु चेत्न कीता है सी के ना कुदर्ती शक्तियां बारे जेडियां सानु जीवन दान दे दियाने जेडियां सानु शक्ती प्रदान कर दियाने जेडियां सानु जिवन जोगा कर दियाने जना दे कोडों अशी सा लेंड लई और सारी ज़ेड़ी स्रीर के लोड़ मताबक हाईड्रेशन लेंड लई और अधे नाल नाल त sofortी माँ दे कोडों खान पींड दे ताह। सारी वस्ताँ प्राप्च कर दे है उननुवशी आपी गलीज कर दे ताह। गंदियां कर देता है उन्हां दे विच बहुंच सारे इस किसम दे ताट अशी मला देते है जिना दे कारण अशी किसे भी तरह सोख नाड नहीं जियू साकदे बीमारियां दी प्रमारा कैंसर वर गे मारू रोग इना कारना करके फैल रहे है और महा मारियां दुनिया दे विच मनुख नू तबाह करन वाड़े पासे नू तुरियां हुई है मनुख ने गुरु साहबान वर गे चिंतका दी बाणी तो प्रेरना लाइन दे था जदों बेप्रवाही कीती है ता वेक सागदेया के नतीजे बड़े कातक निकलन वाले ने अशी जे आक्सीजन दी गल करिये ता आक्सीजन सानू रुखा तो मिल दी है अशी तर्ती मादी बुकलनू ओस दी गोदनू रुखा तो खाली कर देता रुख तर्ती पुत्तर ने और रुख लगा तार लंगर ने सदीवी लंगर रसियों ननू कह सकनेया उना तो जीव जानतू पांची और बहुत सारे कीडे मकाड़े भी जैंदगी प्रापत कर देने अपनियां लोडां पूरियां कर देने tenda ने रुख बहुत Vergleich को शोश भांची जैंदगी ए्रापत कर देने नेज़ मया वयों मेग में सकते जनूषी तर्त रुख शोज़ी जात चैं안 में से गवानज़ Tillस आंवरोग ऑोcott पूर्य सारे कीवायं ओर स Looking partager